अस्सलाम वालेकुम जी। So in this lesson we are going to learn कि फ़ाइल सेव करने के कौन कौन से मेथड्स हैं और आपने कौन सा मेथड किस वक्त यूज़ करना है। सो, हमारे सामने एक कोटेशन डिज़ाइन है जो कि हम पिछले दो तीन लेक्चर से आ, उसको प्रोग्रेसिवली लेके चल रहे थे। सो, इसमें हम लोग देखेंगे इस लेसन में कि इसको किस तरह से सेव किया जाता है। सो, अगर आप ऊपर देखें, सबसे ऊपर यहाँ पे आपको एक फ़ाइल का मेन्यू नज़र आएगा। मैं इस फ़ाइल पे क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस नज़र आएंगी। एक आपको ऑप्शन नज़र आएगी सेव की, एक सेव एज़ की, एक एक्सपोर्ट की और एक पैकेज की। ये चारों ऑप्शंस आप यूज़ करेंगे जब भी आप किसी प्रोजेक्ट पे काम करते हैं। सो, अभी हम सिर्फ इस फाइल को सेव कर लेते हैं। अभी जो हमारी सोर्स फाइल है उसको हम सेव करते हैं। सो, मैं इस पर सेव पे क्लिक कर रहा हूँ। इसने फ़ाइल मेरी सेव कर दी, but I do not know कि इसने फ़ाइल मेरी कहाँ पे सेव की है। So let's save it on another location. Let's say it save as. तो मेरे सामने एक फ़ोल्डर ओपन है उस्ताद ऑनलाइन, और यहाँ पे मैं जो इसका फॉर्मेट है वो चूज़ करूँगा Adobe Illustrator, और ये ए आई इसका फॉर्मेट है। सो, हम इसको डॉट ए आई फॉर्मेट में सेव करेंगे। 2.0 quotation design dot A I ये इसका पूरा नाम है। सो, मैं इसको सेव कर लेता हूँ। इसको हम रिप्लेस कर लेते हैं। अब ये रिप्लेस इसीलिए पूछ रहा है क्योंकि ऑलरेडी जो हमने जब सेव पे क्लिक किया था तो उसने इसी लोकेशन पे हमारी इस फाइल को सेव किया था। सो, मैं उसी लोकेशन पे एक और फाइल सेव कर रहा हूँ, तो वो पूछ रहा है कि you want to replace it. अगर आप कहते हैं कि नहीं, रिप्लेस नहीं करना, तो फिर आपको इसका नाम चेंज करना पड़ेगा और उसके बाद आप इसको सेव करेंगे। सो, लेकिन इस सिनेरियो में आई से कि येस, रिप्लेस द फाइल। उसके बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस आती हैं। So let's go with the default ones. Okay press करें और ये इसने फ़ाइल आपकी सेव कर दी। अब हम चाहते हैं कि ये जो हमने कोटेशन डिज़ाइन किया था इसको हम सोशल मीडियाज़ के लिए सेव करें। सो सोशल मीडियाज़ के लिए आपको ऑलरेडी पता होगा कि हम इमेजेस को यूज़ कर सकते हैं। सो, अब इमेजेस को कैसे जनरेट किया जा सकता है, मैं दोबारा फाइल में जा रहा हूँ और यहाँ पे आपको एक एक्सपोर्ट की ऑप्शन नज़र आएगी। So let's go with export as.
और यहाँ पे आपको कुछ मज़ीद फॉर्मेट्स नज़र आएंगे, जैसा कि जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जब हम सेव एज़ में जा रहे थे तो वहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ़ तीन चार ऑप्शंस थीं और वो सारी ऑप्शंस इंडिकेट करती हैं कि हम जब फ़ाइल सेव एज़ की ऑप्शन से जाके सेव करेंगे तो वो उसकी सोर्स फाइल सेव करेगा जो कि एडिटेबल होती है। और जब हम एक्सपोर्ट एज़ की ऑप्शन में जाके करेंगे सो यहाँ से हम कुछ ऐसी फ़ाइल्स भी सेव कर सकते हैं जो कि सिर्फ़ और सिर्फ डिस्प्ले के लिए हैं, जैसा कि जेपेग और png। सो बाय डिफ़ॉल्ट अभी हम जेपीजी फॉर्मेट के साथ जाएंगे और यहाँ से यूज़ आर्ट बोर्ड्स पे क्लिक करेंगे। That is very important. अभी हम इसमें डिफरेंस देखते हैं कि यूज़ आर्ट बोर्ड पे चेक करने से और ना चेक करने से क्या फ़र्क पड़ता है। सो, मैं यूज़ आर्ट बोर्ड्स कर रहा हूँ और इसके बाद यहाँ पे ऑल पे चेक नहीं करना बल्कि रेंज पे चेक करना है। और क्योंकि आपकी फ़ाइल में सिर्फ़ और सिर्फ एक आर्ट बोर्ड है सो यहाँ पे हम लिखेंगे वन और इसके बाद इसको हम करते हैं कोटेशन डिज़ाइन, इसको शुरू में कर लेते हैं वर्जन वन पॉइंट ओ, ठीक है। इसको करते हैं जी एक्सपोर्ट और यहाँ पे जेपेग की ऑप्शंस आपके सामने आई हैं तो go with the maximum, maximum का मतलब है go with the maximum quality and go with the maximum resolution. इसको हम यहाँ से ओके प्रेस करते हैं और जाके देखते हैं जी कि इसने हमें क्या सेव करके दिया। सो, ये हमारे पास उसने एक फ़ाइल सेव करके दी है, that is for the display, और इसका जो फॉर्मेट है वो है डॉट जे पी जी। अब हम देखते हैं कि अगर हम यूज़ आर्ट बोर्ड्स वाली ऑप्शन को चेक ना करें तो हमारे पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। So we are going with file, export, export as JPG. अब हम यूज़ आर्ट बोर्ड को चेक नहीं कर रहे और लेट्स सी हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं। So change the name version 2.0, export, go with the maximum options and press OK. वापस आते हैं और ये उसने हमें जो बाद में फ़ाइल सेव करके दी है, सो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि इसने यहाँ पे आर्ट बोर्ड का ख्याल नहीं किया, बल्कि आपकी फ़ाइल में जितने भी डिज़ाइन एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते थे, चाहे वो आपके कैनवस के आर्ट बोर्ड के अंदर थे या बाहर थे, उसने यहाँ से एक लाइन ड्रॉ की और उसने देखा कि इस फाइल में कौन-कौन से एलिमेंट्स पड़े हैं और कहाँ तक पड़े हैं, तो उसने हमारी फ़ाइल को कुछ इस तरह से सेव किया। मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। सो हमारा आर्ट वर्क, ये जो हमारा बैकग्राउंड था वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये थोड़ा सा नीचे तक जा रहा है आर्ट बोर्ड से। इसके बाद इसका कलर चेंज कर लेते हैं ताकि हमें थोड़ा सा मज़ीद वाज़ेह हो जाए। सो लेफ़्ट साइड से हमारा जो जितना भी डिज़ाइन एलिमेंट्स हैं वो लेफ़्ट साइड से उसकी लिमिट यहाँ तक है, उसने यहाँ तक लिमिट उठाई। इसके बाद अगर अप साइड से देखें तो इसकी लिमिट, ये जो आ, आपको पीछे बैकग्राउंड नज़र आ रहा है वो यहाँ पे जाके एंड हो रहा है। अगर नीचे वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे भी जो हमारा ओवरऑल आर्ट वर्क है वो यहाँ पे उसकी लिमिट एंड होती है। और राइट साइड पे देखें तो इस स्केयर की वजह से जितने भी डिज़ाइन एलिमेंट्स हैं वो यहाँ पे जाके एंड होते हैं। तो इसने इसको एज अ फाइल कंसिडर किया और उसको डॉट जेपैग के तौर पे सेव कर दिया। ठीक है जी। सो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप फ़ाइल को सेव करें एक्सपोर्ट एज में जाके, तो वहाँ पे आर्ट बोर्ड का नंबर देना बहुत ज़रूरी है। सो आपको आर्ट बोर्ड का नंबर कैसे पता चलेगा? जब आप मल्टीपल आर्ट बोर्ड्स में काम करेंगे, जो कि हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे, तो वहाँ पे हम इस चीज़ को डिटेल में स्टडी करेंगे कि मल्टीपल आर्ट बोर्ड्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं, आप आर्ट बोर्ड के जो नाम हैं उसको कैसे उनके नाम को चेंज कर सकते हैं, उसको डिफरेंट और इंटरेस्टिंग नेम्स आप असाइन कर सकते हैं, और आप ये देख सकते हैं कि इस वक्त एक्टिव आर्ट बोर्ड कौन सा है जिस पे आप काम कर रहे हैं और आपने किस किस आर्ट बोर्ड को कैसे कैसे सेव करना है। So this is all we are going to learn. ये लेसन हम लोग यहाँ पे एंड करते हैं। सो अब आपने करना ये है कि design your quotation, go in the file section, source file को सेव कीजिए और एक्सपोर्ट में जाके उसको as a display image dot P N G में या डॉट जे पी जी में सेव करें and share it with your friends, share the file, share the quotation on social media and let's see what the people are going to say about your design. So see you in the next lesson. Thank you so much.